श्री राम की अयोध्या में प्राण प्रतिष्ठा होने जा रही है। बहुत सारे लोग वहां जाना चाहते हैं, लेकिन बहुत सारे लोग ऐसे जिनकी ख्वाहिश शायद पूरी ना हो पाए, इसीलिए अलग अलग जगह पर कुछ कार्यक्रम आयोजित किए जा रहे हैं जिसमें लोग शामिल हो सकें।
पूरा भारत देश राममय हो चुका है। भगवान राम की नगरी अयोध्या में रामलला की प्राण प्रतिष्ठा होने वाली है। पूरा देश भगवान राम के दर्शन करने के लिए अयोध्या जा रहा है, लेकिन एक राम भक्त ऐसा भी है जो अयोध्या नहीं बल्कि अयोध्या से रामेश्वरम के लिए पदयात्रा पर निकला है।
ये शिप्रा पाठक हैं। वाटर वुमेन के नाम से मशहूर शिप्रा पाठक वैसे तो अब तक मां नर्मदा से लेकर कई नदियों की परिक्रमा कर चुकी हैं, लेकिन इन दिनों शिप्रा एक ऐसी पदयात्रा पर हैं जिस पर शायद ही अब तक कोई चला हो। दरअसल शिप्रा ने अयोध्या नगरी से रामेश्वर तक की पदयात्रा शुरू की है। इस दौरान Jabalpur पहुंची शिप्रा ने बताया कि राम को जानने के लिए इससे बेहतर मार्ग नहीं हो सकता।
ये राम की कृपा हुई जो उन्होंने अपने पथ पर चलने की मुझे अनुमति दी और मुझे लगा कि राम को जानने के लिए, राम को आत्मसात करने के लिए, राम को मानने के लिए इससे अच्छा मार्ग और कोई नहीं हो सकता कि श्री राम जानकी जिस वन गमन पर पैदल चले, क्यों ना उसी पथ पर चलकर राम को समझा जाए, जाना जाए, प्रणाम किया जाए और उनके नाम की साधना की जाए।
शिप्रा पाठक को प्रकृति से काफी प्रेम है। वो प्रकृति को ही परमात्मा मानती हैं, इसलिए उनका मानना है कि परमात्मा ने प्रकृति के जिन चीजों को बनाया है उनका संरक्षण जरूरी है और उनकी इस पदयात्रा का यही उद्देश्य है।
मैं उस सनातन और उस आध्यात्म को मानती हूँ जो भारत का प्रथम सनातन है, प्रकृति ही परमात्मा है। तो मेरे लिए परमात्मा का अर्थ है जल, नदियां, पहाड़, जंगल, जीव जंतु, वो सारे प्राणी जो ईश्वर ने बनाए हैं उनके जीवन की रक्षा करना। तो ये पूरी जो पदयात्रा है वो प्रकृति प्रेरित है। इस पदयात्रा को करते करते जनमानस में हम इस भावना को जागृत करेंगे कि पड़ने वाली नदियां, जंगल, पहाड़, उनको हम संरक्षित करें।
एक महिला के लिए अयोध्या से रामेश्वरम तक करीब चार हजार किलोमीटर की पदयात्रा आसान नहीं है, लेकिन शिप्रा कहती हैं कि वो उसकी अभ्यस्त है। थोड़ी मुश्किलें जरूर आती हैं।
हाँ, पैदल यात्राओं की अभ्यस्त हूँ और मुश्किलें तो हर जगह हैं। आपके भी अपने कार्य क्षेत्र में कई मुश्किलें आती होंगी। हर व्यक्ति का अपना संघर्ष होता है, किसी का भी संघर्ष को बड़ा और छोटा नहीं कह सकते। हाँ, स्त्री भेष में कुछ सुरक्षाएं ऐसी होती हैं जिनके बारे में सोचना पड़ता है, पर भारत बेटियों का देश है। यहाँ घर से धर्म पर निकलने वाली हर पुत्री हर घर की पुत्री होती है।
प्रकृति के मूल स्वरूप को बनाए रखने के लिए शिप्रा पाठक का ये प्रयास सराहनीय है।
शिप्रा रामेश्वरम अप्रैल महीने के अंत तक पहुंच जाएंगी और उनका संकल्प पूरा हो जाएगा, लेकिन उनके उद्देश्य को पूरा करने के लिए सभी की सहभागिता जरूरी है।
राम बनना कैसे है, राम की मर्यादा को पहचानना कैसे है, तभी मर्यादा पुरुषोत्तम राम का ये देश बनेगा और राम राज्य स्थापित होगा। Durgesh Kumar, news state, Jabalpur.